कितने लोग आपसे उमीद लगा के बैटे थे, आपके पेरेंट्स, आपके फ्रेंट्स, आपके टीचर्स, और आपने भी यार इस उमीद पे खड़ा उतरके दो साल रगातार कंसिस्टेंटली मेनत करी है, हर जेनोट के उसी टाइम डेविल, उसी चीडियूल को पॉलो करना, वही boring subjects को पढ़ना, physics, chemistry, math, खुद को distraction से दूर रखना, जब आपके जो friends हैं जो की board exam की त्यारी कर रहे होंगे, या फिर आपके जो J की त्यारी नहीं कर रहे होंगे, वो बहार घुम रहे होंगे, मजे कर रहे होंगे, पार्टीज कर रहे होंगे, उस समय बैट कर आप अप पढ़ाई की उपर focus करे हुए थे, तो मेरे भाई, सबसे पहले तो इस वीडियो की starting करने से पहले, खुद के लिए ताली बजालो मेरे भाई, क्योंकि आप हो एक असली warrior, क्योंकि आप war लगने जा रहे हों मेरे भाई, आपने जो महिनत करनी थी, जो इस चीज के लिए required था वो कर लिया है, और आप यह war already जीत चुके हो, अब तो खाली result आना बाकी है, हो सकता है वह result किसी का अच्छा आएगा, किसी का खराब आएगा, लेकिन यह जादा matter नहीं करता है, कि result खराब आ रहा है, यह matter करता है कि मेरे भाई, तुमने दो साल consistently मेनत करिये, और अब तुम चीज़े बता देता हूं, जिससे 20 से 30 नमबर तो बहुत जबर्दस लेवल पर बूस्ट कर लोगे, अभी के अभी, ठीक है, मेरे को भी डर बहुत लगा था, मेरे टाइम में मुझे याद है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा smartly चलते हो, तो आप बहुत जबर्दस लेवल प यहाँ पर भी, यहाँ पर भी NIT मिल सकता है, वो shift की उपर भी depend करता है, 100 to 110 जा रहे हो, बहुत बढ़ी है score है, आप अराम से 120 तो 130 एक्जाम निकाल सकते हो, lower NIT, lower NIT in terms of cutoff बोल रहा हूं है, ठीक है, क्योंकि NIT तो सभी अच्छा perform कर रहे हैं, lower NIT in terms of cutoff, यह आपको मिलने क चांसे बन जाते हैं, अगर आप 120 तक को 140 प्लस तक आप जा सकते हो, जहाँ पर NIT की जैसे NIT कुरूख शेतर, NIT अलावाद, या फिर NIT सूरत कले टाइप की जो NIT तोप के 578 NIT है, वहाँ पर आपको decent branch, civil, mechanical, ऐसी branch मिलने के चांसे हैं, CSE का यह भूत हैं, तो 160 प्लस score करो, और CSE branch मिलने के chances आपके बन जाते हैं, अब सबसे बड़ा बच्चों को जो doubt रहता भी रहता भी हैं, हम लोग कित्ते कित्ते questions exam में attempt करके हैं, तो देखो बात को समझो, आप इस समय mock test में, जो serious attempt हैं, उसको count करो, ठीक है, मेरे ख्याल से, अगर आप 30 क्यास पास attempt कर रहे हो, तो 100 क्यास पास land करोगे, 40 कर रहे हो, 50 कर रहे हो, 60 कर रहे हो, तो यह score से जाना आप land करोगे, अब इसका discussion मैंने क्यों करा, कि भाया यह number of questions का discussion क्यों करा, देखो, बहुत सारे ऐसे students है, जिनको ऐसा लगता है, कि अगर मैं अपनी silly mistakes को कम कर लूँँगा, तो मेरे score बहुत attempt करके, क्या बड़ा उखाल लोगे भाई, ठीक है, तो आपने यह focus नहीं करना है, कि मेरे silly mistakes ना हो, भाया मेरा जो है, वो बहुत ज्यादा consciously अब चीज़ अटेम्ट कर रहे हो, नहीं, attempt करना है, थोड़ी सी चीज़ों का ख्याल रखना है, और डरना बिलकुल नहीं है, कि हम जाते है, main चीज़ के उपर, वो है, कि आप अपने score को इस समय boost करने के लिए क्या कर सकते हो, देखो, अगर को बच्चा 30 question attempt कर रहा है, exam के अंदर, ठीक है, बात को समझना बहुत द्यान से, आप 30 question attempt कर रहा है, exam के अंदर, तो आप maximum 100, 110 यहीं तक तो पहुच सकते हो, ठीक, लेकिन अगर हम चाहते हैं कि score को बूस्ट कर सके, तो हमें number of attempts बाने पढ़ेंगे, serious number of attempts, तो के नहीं मार दिये, serious number of attempts, तो यह अगर 35 पर चला जाएगा, तो हो सकता है, पांच जो सवाल अपने extra attempt करें, उसमें से 3 सवाल अपने सही भी हो जाए, तो हमारे पांच बस नंबर इस समय बहुत सारे YouTube पे marathon चल रहे है, full physics in one video, full chemistry in one video, ऐसा को marathon उठा लो, ठीक है, और उसके अंदर, उसके अंदर जो chapter आपने नहीं का और रखे हैं, उसके formulas note कर लो, उसके क्या करना है, formulas note कर लो, ठीक है, और जो सर्वापर question ले रहे हैं, उसको इपर देख लो कि उसके ना, क्या पता, एक सवाल extra आप यहां से बनाया हो, एक सवाल extra आप chemistry से बनाया हो, यह दो सवाल extra chemistry से बनाया हो, और यह सही भी हो जाए, तो आपके 8 से 10 number बढ़ने की probability यहां पर रहती है, अब यह चीज़ में आपको personal experience से बताता हूँ, मैंने एक chapter था, ठीक है, मेरा एक chapter थ बिल्कुल ही रद्नी सवाल आगया, क्यार भीया, A1, B1 दिया था, A2 दिया था, B2 निकालना था, ऐसा करके कुछ प्वेशन था, ठीक है, तो भाई, मैंने यह formula चुपी पाढ़ रखता था, तो एक question मैं करके आगया, मुझे fluids का घंटा कुछ नहीं पता था, मैंने fluids बिल्क क्या पता होने चाहिए, और आखरी के समय में इस प्रकार की पकड़ बना कर रखो, ठीक है, तूसरी चीज़ क्या है, आप पेपर attempting strategy की बात कर लेते हैं थोड़ा, इस समय आप mock test के नंदर बहुत अलगलग चीज़ें ट्राय कर रहे होगे, लेकिन एक को standard strategy मैं बता रहेता ह किसी से भी चालू कर लो matter नहीं करता, बढ़ जब आप exam के नंदर गुस्ती हो तो आपका थोड़ा anxiety का level थोड़ा सा high होता है, तो उस anxiety की level को कम करने लिए न स्टार्टिंग में chemistry के inorganic में चले जाओ, स्टार्टिंग में क्या होगा, 5-10 सवाल बन जाएंगे जो directly आपको tick लगाने है, ठीक है, उससे क्या होगा, पहले ही 10-15 मिनिट के अंदर आपके 40 मार्क्स आ गए, तो आपको थोड़ा confidence increase हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद फिर आप कर सकते होगे, आप physics पर जाना चाहते हो, मेरा कहने का मतलब यहीं रहेगा कि पूरे paper को as a whole, एक paper मान के चलन होगे, यहाँ पर आप 2-3 मिनिट के इंदर इस सवाल पर सकते हो, तो जहां से नंबर आ रहे होंगे, मंस पर focus करेंगे, दूधरी जीज़, match attempt करने से पहले चूकी यहाँ पर एक question को करने में time ज्यादा लगता है, तो question rejection पर focus ज्यादा करना, कहने का मतलब कहा है, जैसी आप attempt करने गए, पहले ही आप क्या करो, सारे question को visit कर लो, और उन question पर cross लगा लो, जो बिल्कुल ही solve नहीं हो सकते, जो बिल्कुल ही नहीं हो सकते, तो उससे क्या होगा, भई आपको बड़ा बड़ा दिखेगा, कि मेरे पर एक घंटा बचा हुआ हुआ, और भई एक तरफ क्या रखना, इस पर accuracy पर focus करना, क्योंकि इसमें आप वैसे भी कम attempt करने वाले हो, मैं बच्चों को देख रहा हूँ, बच्चे math के अंदर 10 सवाल attempt कर रहे हैं, 6 गलत कर दे रहे, आरे मेरे भाई, जब तुम 10 ही attempt कर रहे हैं, तो इसको बहुत ध्यान से attempt करो ना, इसको आप सिली हमें एक भी सवाल गलत नहीं करना है, मैं बचाता हूँ, मैं math करना 10 से 12 सवाल करके आता था, और ये मेरे रिकॉर्ड था, मैरे चार attempt दिये थे, चार बार जही में से हुआता हमारे उस वेल 2021 के अंदर, दो बार खाली है, दो attempt में ऐसा हुआ था, कि मेरे एक या दो सवाल ग question selection, इस पर आपको फोकस करना है, जैसे ही आप exam के अंदर जाओ, आप physics उठाई, आपने chemistry उठाई, सबसे पहले अपने पहले 10 question को select कर लो, दो मिनिट लगेगा, लेकिन आप इधर उधर नहीं भागोगे, फिर focus आपका divided नहीं होगा, दो मिनिट में आप गए paper खोला, paper खोल class for review कर दिया कि आप चलो questions attempt over confidence आएगा, प्लस क्या है, प्लस क्या है, आप question attempt करते हैं, बहुता clean question attempt करना, सफाई से करना, ऐसे कचल बचल मत कर देना, कचल बचल करोगे, तो number भी गचल बचल बचल जाएंगे, दूजरी चीस, triple line checking method को यूज़ करना, इस से आपकी silly error सबसे र बचल रही है, आप लोग दे ही नहीं रहे हैं, कितने साथे बच्ची attempt करना है, टेस्ट को अच्छे marks लेकर आ रहे हैं, अच्छे score boost करना है, तो आप भी यही संगल पी test series जरूर लो, description में लिंक पड़ा हुआ है, all India test series चल रही है, अच्छी से perform करो, उसके अंदर, triple line checking method, क् X square, X square equal to 25, ठीक है, X equal to plus minus 5, मालो इससे पहले मैंने एक statement all लिख रखा था, ठीक है, जब मैं, यह वाला statement लिखूंगा, तो एक line छोड़के मैं उपर आला statement check करूंगा वापस से, ठीक है, अब आगे मालो मैंने इस X equal to plus minus 5 इसकी value आई, मेरेको कुछ ये equation थी, y equal to 4x, तो मेरे X equal to 4 into minus 5, ठीक है, जब मैंने यह वाली question लिखी, तब मैं इसके तो, तो, एक step छोड़के उपर, आप step कहा था, यह, यह मैं चेक करूंगा, जब मैं यह लिख रहा था, तो, एक step छोड़के उपर लिखा हुगा, तो यह step check करूंगा, यानि, कहने का मतलब क्या है, जब आप यह step लिख होगे, आप इसका, एक step छोड़के उपर का check करोगे, आप जब यह step लिख होगे, आप यह step लिख होगे, आप एक step लोगे, आप हाई chances, हाई chances हैं कि आपको अपनी गल्ती नजर आ जाएगी, अगर silly mistake होई होगी, फिर, इस चेझ यह करना एक भी silly mistake नहीं होगी, यह चीज और ले जानी है अधार हो या कोई बेटिंटिटी का प्रूप लेकर जाना है अंडर टेकिंग अपनी आप साइन माइन करके लिए जाओ जो भी वहां पे लिखा रहते हैं इंपल क्लोट में जाना है ठीक है जाना है कोई बहुत जाधा भारी क्लोट वगरा मत पहें जाना सिम्पिल जो सिम्पिल बिल्कुली बोरिंग लोट से आपके उसमें जाओगे मैं तो लोगर में गया था भाई वेपर देने ठीक है दूसरी चीज कोई भी लेक्ट्रॉनिक अप्लाइंसे निले जाने मोबाइल ले जाने कैल्कुलेटर निले लियाना पैन रखके लि लगा लो तकि कोई फॉर्म ले दिमाग से लिपनाओं करते चलो उसका अनालिस करते चलो डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो दूँगा मॉक टेस्टिंग का कम्प्लीट एक मैंने वह बना रखा था कि कि किस प्रकार से आप मॉक टेस्ट दो गे मॉक टेस्ट जने के बाद क कैसे अटेम्ट को जो आपने अटेम्ट करें उसका करोगे आगे कैसे करोगे वो सब मैंने मालिक रखा यह गैस्वर्क के उपर में वीडियो लगा दूँगा सब भी देखकर आना तुक्यवाजी वाले वीडियो पर देखकर आना जरूरी है भाई पास से छे कोश्टिंग क कूरी दीन में डाएगी ठिक है आफ़्री चीज ढूरी चीश मोस्त इंपॉर्टन बेहरा यह तुमने त्यारी जब कर रही थी तो यह जो सपना तुमने देखा था कि तो में आपका हाल है ना जो यह वीडियो देख रहा है तेरा हाल है तिरो को लग रहा है यार मेरा टूटा फूटा सीलिबस हुआ है मेरे को चीज़े याद नहीं आ रही है इंग्जाइटी और है डिप्रेशन हो रहा है मेरे नमबर 120 100 100 100 से नीचा आ है अरे लाखो बच्चों का यह हाल है मिरे भाई क्यों डर रहे हो केवला आपका हाल थोड़ी है रिलेटिवली रैंकिंग आनी है और बच्चों के कंपार्जन में रैंकिंग आनी है आपके अकेले थोड़ी आएगी यहां को बोर्ड एक्जाम थोड़ी चल लाएगी 95% लिया ग्रण के बेस्ट कॉलिज के दर एडिमिशन लेंगे और इसी के साथ मैं आपको एक आखरी चीज बोलना चाहूंगा ठीक है और आकरी चीज मुस्ट इम्पोर्टेंट जिमांग रखके चलना इसकी सको ठीक है है आप किसी भी चीज़ के लिए जिंदगी में मेनत कर लें ए एक होता है आपका प्लान ऑर एक हिसी को फ्लान ऑर मिसिर का प्लान से बहुत बहुत सब्सक्राइब बढ़ा है मेरे बाई तो आपका जो प्लाइं था आपके अंठें होना था आप mehinat आप ने कर दिए आप राम की का मेहन लिए और आप इनके प्लाएं कि इंका प्लाइन हो और और को आप execute करके आईये सब अच्छ होगा this is all from my side single jury signing off